नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों देख सकते हैं कि मेरे पास है oppo a53 और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने ओप्पो के डिवाइस में oppo a53 में स्पेशली आप fingerprint किस तरह से सेट कर सकते हैं, क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, ईच एंड एवरीथिंग बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको चले जाना होगा सेटिंग में, fingerprint में चले जाना है और fingerprint and face and password में जाने के बाद जैसे कि आपको बैक करके वापस से दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पे चले जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आपको fingerprint फेस एंड पासवर्ड पे चले जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको बायोमेट्रिक का ऑप्शन मिलता है, इसमें ऐड fingerprint पे चले जाना है। तो अब आपको इंतजार करना है, पाँच सेकंड का यहाँ पे टाइम दिया जाता है आपको, पाँच से छः सेकंड का, तो इसके बाद कंटिन्यू कर लेना है। अब आपको सबसे पहले यहाँ पे पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा, क्योंकि ये जो चीज़ें होती है ना बैकअप के लिए होता है, बिना पासवर्ड सेट किए आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो पैटर्न पिन जो भी आपको सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं पैटर्न प्रेफर करता हूँ, तो यहाँ पे पैटर्न ड्रॉ कर लेता हूँ। दो बार ड्रॉ करना होगा आपको, तो मैंने दो बार ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप यहाँ पे अपना फिंगर लगाओ, ठीक है। तो कोई भी फिंगर आप यहाँ पे टच कर सकते हैं। तो इसका fingerprint भी काफ़ी सेंसिटिव है, आप देख सकते हैं। मैंने तीन या चार बार टच किया, इसके बाद कंटिन्यू कर देता हूँ। इसके बाद वापस से आपको यहाँ पे टच करना है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है ना कि इस तरह से करना है और फिर आपको हटा लेना है, ठीक है। इस तरह से करना है आपको, ओके। इसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। तो देख सकते हैं कि हमारा फिंगर यहाँ पे ऐड हो चुका है। इसी तरह से अगर मल्टीपल फिंगर आपको ऐड करना है, ठीक है, तो मल्टीपल फिंगर के लिए आप जा सकते हो। जैसे कि इस उंगली का भी फिंगर मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, तो यहाँ पे इस उंगली का भी मैं फिंगर ऐड कर देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे मल्टीपल फिंगर मैं ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मल्टीपल फिंगर मेरा ऐड हो रहा है और हो चुका है, ओके। तो देख सकते हो दो फिंगर आ गया है। अगर किसी फिंगर को आपको डिलीट करना है तो आप डिलीट पे क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हो, जैसे कि मैं डिलीट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैंने डिलीट कर दिया, ओके। अब यहाँ पे एक चीज़ और है कि आप अपने fingerprint का इस्तेमाल किस किस पर्पस के रिगार्ड्स कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। अब बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि ऐप लॉक जो है उनका वो fingerprint से अनलॉक हो जाए, तो इसके लिए इस वाले को आप ऑन कर लीजिएगा। यहाँ पे आप क्लिक करके ऑन कर सकते हैं, इसके बाद काम हो जाएगा। यहाँ पे प्रीवियसली पासवर्ड सेट करने के लिए इस वजह से आ रहा है कि मैंने अभी ऐप लॉक सेट नहीं किया है, तो इसको आप ऑन कर लीजिएगा तो ऐप लॉक में भी आपका fingerprint काम करेगा, स्क्रीन लॉक में आपका कर ही रहा है। और प्राइवेट सेफ, प्राइवेट सेफ का मतलब प्राइवेसी के रिगार्ड जो आप एक सेफ स्पेस बना के रखते हो जहाँ पे डेटा वेटा सुरक्षित करके रखते हो, तो उसके लिए भी आप, आप चाहते हो fingerprint मेरा काम करे, तो तीनों को आप ऑन कर लीजिएगा, ये काम करेगा। तो इस तरह से आप fingerprint यहाँ पे सेट कर सकते हो और इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे लॉक करके दिखाता हूँ कि fingerprint किस तरह से वर्क कर रहा है। यहाँ पे लॉक है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने टच किया आप देख सकते हैं अनलॉक हो गया। तो इस तरह से fingerprint की आप सेटिंग कर सकते हो और कस्टमाइजेशन कर सकते हो। तो I hope guys की वीडियो आपको पसंद आया होगा। कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी होती है, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।